जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 25 दिसंबर और 26 दिसंबर 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में जानेंगे। शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, व्यापार, हर चीज के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 25 दिसंबर का दिन, ये शनिवार का दिन है और षष्ठी तिथि है। इस दिन उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति सिंह राशि में है और सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन त्रिपुष्कर योग बन रहा है, जो बहुत ही उत्तम योग माना जाता है। अभिजीत मुहूर्त होगा इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक। 26 दिसंबर ये रविवार का दिन है और इस दिन पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। सौभाग्य नाम का योग बनेगा, आयुष्मान नाम का योग बनेगा। ये दोनों योग बड़े उत्तम योग माने जाते हैं। सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक चंद्रमा सिंह राशि में होंगे, उसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और कन्या राशि में आ जाएंगे। सूर्य अपनी धनु राशि और मूल नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन योग बहुत ही सुंदर बने हुए हैं। इस दिन अगर योगों की कर, बात करें तो त्रिपुष्कर योग बना हुआ है, साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग भी है, अमृत सिद्धि योग भी है। यानी तीन ऐसे योग हैं जो इस दिन को आपके लिए खास बना रहे हैं। इन तीन योगों का प्रभाव इस रविवार के दिन आपको देखने को मिलेगा। अब चंद्रमा दो भावों में होंगे, सिंह और कन्या राशि में, और अभिजीत मुहूर्त होगा इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति के अनुसार ही और बाकी ग्रहों की स्थिति के अनुसार ही आपको परिवर्तन भी देखने को मिलेंगे। तो पहले हम बात कर लेते हैं 25 दिसंबर के राशिफल के बारे में। आज का दिन आप पाएंगे कि आपके आसपास के या फिर आपके घर, अपने कार्यालय के आसपास के लोग आपके व्यवहार से काफी खुश हैं और अपने जो आपके पड़ोसी हैं उनके साथ आज आपकी बॉन्डिंग बेहद अच्छी होगी। अपने घर परिवार से जुड़े हर कार्य पर आप ध्यान देंगे, अपने कर्तव्यों पर ध्यान देंगे। साथ में दूसरों के व्यवहार को नियंत्रण में करने की कोशिश भी करेंगे, लेकिन आपको इस चीज का ध्यान रखना है, आप दूसरों के व्यवहार को नियंत्रण में नहीं रख सकते हैं। आपको अपने व्यवहार में चेंजेस लाने होंगे अगर आप किसी के उपयुक्त, किसी के अनुकूल होना चाहते हैं तो, ताकि आप हर तरह की स्थिति को सुधार सकें।
इस दिन चंद्रमा आपकी लगन में है और चंद्रमा का लगन में होने का जो प्रभाव है वो आपके व्यक्तित्व पर सबसे अधिक देखने को मिलता है। आज कुछ नई योजनाओं को लागू करने में थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप घबराएं नहीं। आप मेहनत करेंगे, आपका काम जरूर बनेगा। अपने आम, अपने काम को करवाने के लिए आपको अपने दृष्टिकोण को बदलना होगा। अपने प्रयासों में सफलता पाने के लिए मेहनत के साथ साथ आपका अनुभव काम आएगा और आप अपनी बुद्धि से जितना अच्छे काम लेंगे उतना अच्छा आपका काम बन सकता है। शाम तक आपको कई तरह के सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिलेंगे जो आपकी स्थितियों में सुधार लाने के लिए काफी अनुकूल साबित होने वाले हैं। आज किसी चीज में आपका इन्वेस्टमेंट करने का योग भी बना हुआ है कि आप कोई इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच विचार करें, कुछ लोगों के साथ बातचीत करें तो स्थितियों में जो बातें होंगी वो आपकी चीजों को क्लियर करेंगी कि आपको क्या करना है। कई दिक्कतें जो आपने झेली हैं पिछले दिनों में, उन दिक्कतों को दूर होता हुआ देखेंगे। माता पिता की मदद से आज आप कुछ चीजों से बाहर आएंगे और उनका सपोर्ट अगर आपको चाहिए था आर्थिक तौर पर तो उनका सपोर्ट भी आपको मिलेगा। किसी रिश्तेदार को देखने जा सकते हैं जिसकी तबीयत काफी समय से खराब थी, तो उनसे मिलकर भी उनको भी अच्छा लगेगा और आपको भी काफी सुकून मिलेगा। अगर आपका कोई जातक, आपका कोई रिलेटिव, आपका कोई अपना विदेश में रहता है और वो आपको आज किसी तरह का निमंत्रण दे सकता है या नौकरी के लिए आज आपको किसी नौकरी के लिए आज आपको पूछ सकता है, तो दिन इस हिसाब से अच्छा है। जो भी फैसला लेना है वो सोच समझ कर लेना होगा। अफवाहों की तरफ ध्यान नहीं देना है। बेकार की अफवाहें आपके दिमाग को खराब करने वाली होंगी, आपके अंदर नेगेटिविटी बढ़ने वाली होंगी। तो अफवाहों पर ध्यान न देकर उस बात पर ध्यान दें जो आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेंगी। शाम का समय दोस्तों के साथ बीतेगा और भाग्य में वृद्धि का योग है। जीवन साथी की भाग्य आज आपको सपोर्ट करने वाला है। पिता की सेहत अगर खराब थी तो पिता की सेहत में आज आपको थोड़े से बदलाव देख, देखने को मिलेंगे जो आपके लिए सुकून देने वाले होंगे। और इस राशि के जो व्यापारी हैं उनके लिए आज का दिन काफी फायदेमंद साबित होगा। तो व्यापारियों के लिए आज का दिन बड़ा खुश होने का दिन है। ये जो त्रिपुष्कर योग है ये दोनों ही दिन बना हुआ है, लेकिन इस योग का जो प्रभाव है वो आपको अच्छा देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं हम 26 दिसंबर के बारे में। तो देखिए 26 दिसंबर चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके द्वितीय भाव में आ जाएंगे दोपहर को। साथ में तीन बहुत उत्तम योग हैं, त्रिपुष्कर योग भी है, अमृत सिद्धि योग भी है और सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। ऊपर से ये संडे का दिन है, यानी छुट्टी का दिन है। किसी भी काम की शुरुआत करनी हो तो ऐसे योगों की देखा जाता है कि ऐसे योग कब होंगे। तो अगर आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, दुकानदारी आप करना चाहते हैं, इस तरह के कामों से जुड़े हैं या किसी और तरह के बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं, ये दिन आपके लिए बहुत उत्तम है। आप इस दिन अपने काम की शुरुआत कर सकते हैं। जब नक्षत्रों की स्थिति अच्छी हो तो उस काम की शुरुआत की जाए तो उसमें प्रॉफिट जल्दी होने लगता है। तो आज का दिन बहुत अच्छा है। कुछ पुराने रुके हुए काम फिर से शुरू हो सकते हैं।
आपको कोई ज़िम्मेदारी घर परिवार में एक्स्ट्रा ज़िम्मेदारी आज आपको सौंपी जा सकती है और एक्स्ट्रा मेहनत से फ़ायदा होता है और ये फ़ायदा आपको ज़रूर दिखेगा। दूसरों की मदद के लिए आप आगे आएँगे। आज अपने परिवार को खुश करने के लिए, अपने परिवार की इच्छाओं को पूरा करने के लिए एक्स्ट्रा कोशिश करनी पड़ सकती है। और ये जो दिन होगा, इस दिन आपके पास जो प्रॉपर्टी डीलिंग से जुड़े लोग हैं या आप किसी ठेकेदारी का कार्य करते हैं तो उनके लिए कुछ नई ऐसी डील आ सकती हैं जो आपको खुश कर देंगी। कोई मकान, कोई प्लॉट खरीदने बेचने का काम आपने शुरू किया है तो आज जो बड़े सफलता का दिन है, आज अच्छी डील आपको ज़रूर देखने को मिलेंगी। आपके काम में आ रही बाधाएँ भी दूर होंगी। प्रेम जीवन के मामले में आज का दिन काफ़ी अच्छा है, रोमांटिक रूम आप मूड में रहेंगे। जीवन साथी के साथ भी काफ़ी सपोर्ट होगा। ये जो त्रिपुष्कर योग है, इस योग का प्रभाव होगा। आज आप जो कार्य शुरू करते हैं, आज आप जिन कामों में भी हाथ डालेंगे उन कामों में आपको सफलता ज़रूर देखने को मिलेगी। अपनों के साथ क्वालिटी टाइम बिता पाएँगे। नए मित्र बनाने के लिए, नए दोस्त बनाने के लिए भी आज का दिन अच्छा बना हुआ है। और जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी आज ठीक ठाक दिन है। बस थोड़ा ध्यान रखें अपनी वाणी पर। आपकी वाणी आज कुछ परेशानी खड़ी कर सकती है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ भी कुछ नहीं दिखाई दे रही हैं। स्वास्थ्य भी आज आपका अनुकूल रहेगा। बस इन योगों का पूरा फायदा आपको उठाना है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।